हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज मैं पुराने कुर्ती का रियूज करके दो नई चीजे बनाने वाली हूँ तो सबसे पहले हमें नीचे की साइड से यहाँ पे 16 इंच पे माग करना है और इसी तरीके से हमें उपर तक करना है ताकि यह बिल्कुल इस्ट्रेट यहाँ पे हमें एक पिस मिल जाए तो इस तरीके से हम पूरे पे कर लेंगे उसके बाद एक स्केल की मदद से हम इसे सिधा ड्रो कर लेंगे ड्रो करने के बाद हम इसे कट कर लेंगे तो ये देखे इस तरीके से जो एक्स्ट्रा उपर कफी से वो निकल जाएगा अब हमें देखे इस तरीके से सीधा कर लेना है उसके बाद जो साइड में यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रेट नहीं है तो हम इस तरीके से line draw करके पहले straight कर लेंगे उसके बाद फिर से यहाँ पे हम 16 इंच पे mark करेंगे और इसी तरीके से हम नीचे भी करते जाएंगे तो इसका चोड़ाई हमारा 16 इंच का मिल जाएगा इसलिए मैं ऐसा कर रही हूँ तो ऐसे हम draw कर लेंगे उसके बाद इसे भी हम सीधी line इस तरीके से कर लेंगे उसके बाद हम इसे cut कर लेंगे तो इसे हमें cut करके जो extra है side से निकाल देना है इसी तरीके से देखें यहाँ का भी extra वाला part हमें निकाल देना है तो यहाँ पे देखे 16 by 16 का एक square हमारा हो गया अब दोनों के सीधी side को हम अंदर के side करेंगे इस तरीके से और यहाँ पे 3 side से हम stitch कर देंगे नीचे की side हमें stitch नहीं करना है तो सिलाई हमारी हो गई है अब हम इसे सीधी side पर पलट लेते हैं और इसे हम 2 side में रखते हैं उसके बाद जो side से कप्रा निकला था उसमें से हम जो सिलाई वाला यहाँ पे part है side में जो सिलाई की हुई रहती है उसे हमें cut करके निकाल लेना है तो यहाँ पे हमें stitch नहीं करना पड़ेगा इसलिए मैं यह trick लगा रही हूं तो देखें इसलाई वाला हम इस तरीके से cut कर लेंगे और इसे 2 part में divide करेंगे यहाँ पे cut करके हमें इतना ही लंबाई चाहिए लगभग 5 inch जितना है यह तो इसी तरीके से दूसरे पिस में इसे भी हम cut करके निकाल लेंगे और इसे हमें add करना है यहाँ पे तो देखें इस तरीके से हमें नीचे add करना है और एक को हम इसके उपर add करेंगे और दोनों को रखकर हम stitch कर देंगे बिल्कुल सामने सामने इसी तरीके से हम दूसरे side भी कर लेंगे और side से हमें लगभग 4 इंच जितना जगह छोड़ के करना है तो देखें इसे हमने stitch कर लिया है अब हमने यहाँ पे इसके अंदर cushion add करना है तो इस तरीके से हम cushion को इसके अंदर कर देंगे यहाँ पे मैं shopping bag का cushion बनाए हूँ उसी को कर रही हूँ अगर आपने इसकी वीडियो नहीं देखी तो उसका link मैं description box में दे दूँगी कि shopping bag से हम कैसे कुशन बनाते हैं तो यहाँ पे इसे हम बांद लेंगे तो देखे हमरे प्यारा शक कुशन कवर रेडी हो चुका है पिल्कुल प्यारा एकदम traditional कुशन कवर लग रहा है इसका यूज आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं इसका यूज आप एजसाड़ी कवर कर सकते हैं तो इसमें आप अपने पूरी साड़ी की सेट ट्रक सकते हैं साड़ी, पेटी, कोट और ब्लाउज तो तीनो एक साथ रहेंगे तो आपको इजली मिल जाएंगे और आपके साड़ी भी मतलब कवर में रहेगी तो गंदी नहीं होगी तो इस तरीके से आप इसका इस्तिमाल आप दो तरीके से कर रहे हैं तो हैना कमाल का आडिया और देखे काफे ज़्यादा सुन्दर लग रहा है अब बढ़ते हैं नेक्स्ट आडिया की तरफ तो जो उपर का पार्ट हमारा निकला है इसे यहां पे देखे इसकी लंबाए 15 इंच है तो हमें इतना ही चाहिए अब हम इसे उल्टी साइड पर करेंगे और यहां पे देखे बीच से हमें पकड़ना है यानि कि गले को एकदम बराबर ऐसे कर लेना है और बीच से हमें ऐसे फूल्ड करके बराबर कर लेना है उसके बाद हम इसे कट कर लेंगे तो दिखिए यहां पर कट करके मैंने इसे डिवेट कर दिया है अब हमें लेनी है दो पट्टी यानि की बढ़ती पट्टी और एक साइड की पट्टी जो हमारी हूंक और काज के लिए बनती है और इस तरीके से हम उल्टी साइड पर रखकर इस्टिच करेंगे दूसरी पट् इस तरीके से इस्टिच कर देंगे तो देखिए एक हमारी बढ़ती पट्टी रेडी हो गई एक हुंक के लिए और एक काज के लिए तो इस तरीके से हम यहां पर कर लेंगे और नीचे की साइड हमें बिल्कुल सेंटर में इस तरीके से मार्ग करना है और पीछे भी इसी के बराबर हमें दो मार्ग करना है तो यहां लगभग 4 इंच जितना हम प्लेट लेंगे जो हमने निसान लगा है चारो जगह पे हमें प्लेट ले लेना है तो यह देखिए हमने प्लेट लगा दिया है चारो साइड पे अब यह रेडी हो चुका है अब हमें नीचे की साड़ यहां पर ऐसे double fold करके पूरे लंबाई में stitch करना है आप चाहें पूरे पकास और उसे हाथ से कर सकते हैं तो हमारा प्यारा सा ब्लाओ यहां पर ready हो चुका है बस यहां पर अप जो मैंने यहां पर stitch किया है तो यहाँ पे 4-5 हुक्स लगा दीजी और यहाँ पे कास बना दीजी तो हमरे प्यारा सब ब्लाउज रेडी हो चुका है आप इसे घर में कोई भी इसे mix and match करती हुई सिंपल साडी के साथ पहन सकते हैं तो आप तो जानते हैं ब्लाउज का सिलाई कितना महंगा है तो आप इस तरीके से घर में यूज कर सकते हैं तो फ्रेंट्स आज की यह दोनों आइडिया आप लोगों को कैसे लगे मुझे कमेंट करके जरूर बताना मिलती हूं नेक्ट वीडियो में थेंक यू